हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते and welcome back to my channel. तो आज के मैं ब्लॉग में आपके साथ शेयर कर रही हूँ instant quick recipe for the Rakshabandhan sweets, जो कि बहुत ही ख़ास होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने इस स्वीट्स को बनाने के लिए लिया है ओरियो बिस्किट, दो फ्लेवर का, एक वाइट और दूसरा ब्लैक। तो मैंने दोनों बिस्किट्स ले ली है और उसको स्प्लिट करके उसकी क्रीम्स मैं अलग करते जा रही हूँ एक बर्तन में और बिस्किट्स को अलग रखते जा रही हूँ। तो इसी तरह सारे बिस्किट्स को अलग कर लेंगे और क्रीम को अलग कर लेंगे। तो देखिए मैंने ये वाइट वाले का पूरा निकाल लिया है क्रीम और बिस्किट्स को अलग कर लिया है। उसके बाद हम ब्लैक वाली बिस्किट्स ले लेंगे। तो उसके बाद ब्लैक वाली बिस्किट्स का भी हम सेम प्रोसेस से बिस्किट्स अलग और क्रीम्स को अलग बर्तन में निकाल लेंगे। मैंने जो पहले वाइट वाले ओरियो के साथ ही इसको भी मिक्स कर लिया है। इसमें दो फ्लेवर के क्रीम्स एक साथ हैं, एक कैरामल और एक वाइट वाला वनीला। सारे बिस्किट्स को को मैंने अलग और क्रीम को अलग कर लिया है। नेक्स्ट प्रोसेस में हम एक जार में, मिक्सी के जार में हम इसको पीस लेंगे, पाउडर बना लेंगे। ध्यान रहे पाउडर बिल्कुल बारीक पीसा होना चाहिए, इसमें एक भी बड़े टुकड़े नहीं आने चाहिए। सेम प्रोसेस से हम वाइट वाले बिस्किट्स का भी पीस लेंगे और दोनों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद, दोनों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें पाउडर suger ऐड करेंगे और थोड़ा सा मिल्क डाल के इसको जैसे आटा का डो लगाते हैं ना, ठीक उसी तरह इसको डो के फॉर्म में ले आएंगे और स्मूथ कर लेंगे। और इसमें वन स्पून घी भी ऐड कर देंगे ताकि जिससे इसकी मॉइस्चर बनी रहे, ड्राई ना लगे। देखिए ये डो, डो के फॉर्म में आ गया है और ये बहुत ही स्मूथ हो गया है। नेक्स्ट हम ये जो क्रीम निकाला है ना, ये क्रीम ले लेंगे और इसमें थोड़ा सा dedicated coconut powder ऐड करके और पाउडर suger जो हमने पीसा था, पाउडर suger इसको ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स करके इसको भी डो के फॉर्म में ले आएंगे।
फाइन इसको अच्छे से नीट कर लेंगे। और देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, आप भी ठीक इसी तरीके से कीजिएगा। उसके बाद आप बटर पेपर या एक कोई सा बेकिंग पेपर आप ले सकते हैं और उसमें थोड़ा सा नीचे में घी लगा के जो हमारा ओरियो बिस्किट का डो है उसको अच्छे से फैला लेंगे, बिल्कुल स्मूथ कर लेंगे। आप चाहें तो इसे बेलन की सहायता से बेल भी सकते हैं। उसके बाद जो हमारा ये जो क्रीम है इसके ऊपर रख के इसको अच्छे से सेट कर देंगे। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, और रोल कर लेंगे। ध्यान रहे इसको बिल्कुल टाइटली रोल करना है ताकि जब हम इसको कट करें तो बिल्कुल भी गैप ना हो। इसके बाद आप इसको अच्छे से रोल करके फ्रीज़र या फ्रिज में भी रख दें 15 से 20 मिनट के लिए। ये आसानी से सेट हो जाएगा। देखिए उसके बाद मैं इसको 20 मिनट के बाद निकाल रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से सेट हो गया है ना। अब मैं इसको आपको कट करके दिखाती हूँ। देखिए एकदम सॉफ्ट है, बिल्कुल आसानी से कट हो जाएगा। इसको आप एक से डेढ़ इंच के गैप में आप कट करें, ज़्यादा पतला ना रखें। जैसे मेरी थिकनेस है बिल्कुल इसी तरह रखें ताकि इसका शेप अच्छा आए। और उसके बाद आप इसको अपने हिसाब से डेकोरेट कर लें, प्लेट में सजा लें। मैं ये अपने बेटे के लिए बना रही हूँ तो उसे नट्स नहीं पसंद है। अगर आप इसे आप इसके ऊपर नट्स की गार्निशिंग भी कर रहे हैं, कर सकते हैं, तो ये काफ़ी और रिच फ्लेवर लाएगा। तो मेरे पास ये जस्ट एक suger कोटिंग रखी हुई थी, तो मैं इसके साथ ही इसको गार्निशिंग कर रही हूँ। तो देखिए इसका कितना अच्छा लुक निकल के आया है और ये खाने में भी उतना ही डिलीशियस है। तो आप मुझे बताइएगा आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी।
आप।
भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये आप दूसरी और भी बिस्किट ले सकते हैं, पार्ले जी, मैरी गोल्ड या कोई और भी अपने पसंद के बिस्किट ले सकते हैं और इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you.